शम नो वरुण, यानी कि सागर के देवता वरुण हमारे लिए मंगलकारी हों। इसी मोटो के साथ भारत के सागरों की रक्षा करने के लिए उतरने वाली हमारी भारतीय नौसेना, जिस पे हम सभी को गर्व है। लेकिन क्या कभी हमने सोचा है कि आखिर हमारी नौसेना क्या और कैसे काम करती है? खास तौर पे कोई भी डिफेंस एस्पायरेंट जो navy ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा क्यूरियोसिटी का सवाल होता है। तो आज इसी सवाल का जवाब इस वीडियो में हम देखेंगे और बिना देर किए इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और भारतीय नौसेना के बारे में सारी जानकारियां देखते हैं, प्राप्त करते हैं। सबसे पहली चीज कि आखिर हमारी नौसेना का स्ट्रक्चर क्या है, यानी कि command and structure of the Indian navy. जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है, the Indian navy is headed by the chief of naval staff, also called as admiral. Admiral या चीफ ऑफ नेवल स्टाफ, जिन्हें सी एन एस भी कहा जाता है, ये एक फोर स्टार जनरल होते हैं जिनकी रैंक एडमिरल होती है और यही हमारी नौसेना के चीफ ऑफ नेवल स्टाफ यानी कि ओवरऑल हेड होते हैं। और करंटली हमारी नौसेना के नेवल हेड हैं आर हरि कुमार, यानी कि एडमिरल आर हरि कुमार। अब हम आगे देखते हैं कि एडमिरल के अंडर में जो बहुत सारे रियर और वाइस एडमिरल्स काम करते हैं वो आखिर क्या लीड करते हैं और किस तरह से नौसेना का स्ट्रक्चर आगे बाइफरकेट होता है। तो अगले स्लाइड में हमको एक नक्शा दिखाई दे रहा है और इस नक्शे में आपको भारत का फिजिकल फीचर्स भी दिखाई दे रहे हैं, एक बहुत बड़ा पेनिनसुला दिखाई दे रहा है और वहां पे आपको दिखाई दे रही है तीन चार जगह, मुंबई, विशाखापट्टनम, कोचिन और पोर्ट ब्लेयर। और जैसे कि स्लाइड का टाइटल है command of the Indian navy, तो Indian navy कितनी कमांड्स में डिवाइडेड है? तो यहां पे आप क्लियरली देख सकते हो कि Indian navy चार कमांड्स में डिवाइडेड है। वैसे तो प्राइमरीली Indian navy तीन कमांड्स में ही डिवाइडेड है। पहली कमांड यानी कि पहली दूसरी नहीं है, यहां पे सारी कमांड इक्वल इंपॉर्टेंस रखती है, लेकिन एक ऑर्डर में हम चलते हुए सबसे पहले देखते हैं western command of the Indian navy जो सिचुएटेड है मुंबई में, और दूसरा eastern command of Indian navy जो कि सिचुएटेड है वाइजैग यानी कि विशाखापट्टनम में। ये दोनों ही कमांड्स फाइटिंग कमांड्स हैं, यानी कि हमारी navy जब भी युद्ध पे जाती है तो इन्हीं दोनों कमांड से सारे फ्लीट्स रिलीज होते हैं या सारे फ्लीट्स आगे बढ़ते हैं। साथ ही साथ दक्षिण भारत में आप देख रहे हो कोचिन, और इस कोचिन में भी एक कमांड है, लेकिन कोचिन की जो कमांड है that is called as the training command, यानी कि ये एक वॉर या फाइटिंग कमांड नहीं है, ये एक ट्रेनिंग कमांड है। और चौथी कमांड जो आप देख रहे हो that is situated in Port Blair. जैसे कि यहां पे लिखा हुआ है ये एक यूनिफाइड कमांड है। दरअसल पोर्ट ब्लेयर के अंदर Indian army, Indian air force और Indian navy, इन तीनों की एक जॉइंट कमांड होती है, इसलिए इसको जॉइंट कमांड या यूनिफाइड कमांड के नाम से भी जानते हैं।
क्योंकि ये इलाका चारों तरफ से सागर से घिरा हुआ है और ये बहुत बड़ा आइलैंड ग्रुप है हमारे नेशन का, इसलिए इसका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है। और क्योंकि इसके चारों तरफ समुद्र है, इसलिए navy का रोल यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसीलिए navy यहाँ पे अपना प्रेजेंस भी बना के रखती है और यूनिफाइड कमांड में बहुत इंपॉर्टेंट रोल भी प्ले करती है। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारी navy कई कमांड्स में डिवाइडेड है। Western command Mumbai, eastern command Visakhapatnam and southern command that is the training command of the Indian navy. अब हम आगे और जानते हैं अपनी navy के बारे में और ये देखते हैं कि which are the major naval bases of the Indian navy. भारतीय नौसेना के कौन-कौन से मेजर बेसेस हैं। यहां पे आप देख सकते हो मुंबई, गोवा, करवड़, कोची, चेन्नई, विशाखापट्टनम, कोलकाता और पोर्ट ब्लेयर। ये सारे मेजर वो जगह हैं, ये सारी मेजर वो स्पॉट्स हैं जहां पे Indian navy के बेसेस बने हुए हैं, जहां से वो लैंड पे रुक सकती है, लैंड के साथ कनेक्ट कर सकती है और वहां से लॉजिस्टिक्स हासिल करके समुद्र में अपने मिशंस पर जा सकती है। ये जो तीन फोटोग्राफ आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये पहला फोटोग्राफ है मुंबई का, that is the Mumbai base. दूसरा फोटोग्राफ जो आप देख सकते हो, a beautiful eagle view picture of the Karwar base. Karwar base is a very important base in the western command of the Indian navy. जो आपने पिछले नक्शे में देखा था वेस्टर्न कमांड, जिसका हेडक्वार्टर तो मुंबई में सिचुएटेड है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट नेवल बेस यहां पे सिचुएटेड है जो कि कर्नाटक के कोस्ट पर है, इसे करवड़ कहा जाता है। And the third one, the third photograph which you are viewing is the port of Visakhapatnam. तो वैसे तो और भी कई इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं, लेकिन ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट्स माने जाते हैं। दो वेस्टर्न कमांड्स कमांड पे, जिसमें से एक मुंबई और एक करवड़ है, और तीसरा ईस्टर्न कमांड में जो कि हेडक्वार्टर भी है और एक इंपॉर्टेंट पोर्ट भी है, एक इंपॉर्टेंट बेस भी है। इसके अलावा कोलकाता, पोर्ट ब्लेयर, चेन्नई, कोची भी और गोवा भी इंपॉर्टेंट बेसेस हैं navy के। लेकिन आखिर हमारे लिए navy का इंपॉर्टेंस क्यों है? क्योंकि वैसे देखा जाए तो हमारे जो दो प्राइम ओपोनेंट्स हैं, जो हमारे दो अनफ्रेंडली नेशंस हैं, पाकिस्तान और चाइना, इन दोनों के साथ हमारी बहुत बड़ी लैंड बॉर्डर यानी कि जमीनी सीमा लगती है। समुद्री तौर पर हम चाइना से तो बहुत दूर से कनेक्टेड हैं, डायरेक्टली कनेक्टेड भी नहीं है, और पाकिस्तान से हम कनेक्टेड जरूर हैं, लेकिन पाकिस्तान कोई बहुत बड़ा नेवल थ्रेट पोज नहीं करता India के सामने। तो फिर उस सूरत में आज की परिस्थितियों में भारतीय नौसेना का औचित्य क्या है, उसका इंपॉर्टेंस क्या है, और उसके इंपॉर्टेंस को समझने के लिए हमको थोड़ा सा इतिहास में जाना होगा। और यहां पर दो तस्वीर आप देख सकते हो। पहली तस्वीर जो मैं आपको पॉइंट आउट कर रहा हूं, ये फोटोग्राफ है अल्फोंसो डी अल्बुकर्क का, जो कि एक पोर्चुगीज गवर्नर थे, जिन्होंने गोवा के अंदर एक इंपॉर्टेंट बेस बनाया था पोर्चुगीज का, और फिर बहुत लंबे समय तक उन्होंने, यानी कि पोर्चुगीज ने गोवा को ऑक्यूपाइड करके भी रखा था।
दूसरा फोटोग्राफ जो आप देख सकते हो, ये फोटोग्राफ है रॉबर्ट क्लाइव का, जिन्होंने ब्रिटिश डोमिनेंस और ब्रिटिश ऑक्यूपेशन की शुरुआत करी थी भारत के अंदर। और ये दोनों तस्वीरें they speak in volumes about themselves, अपने आप में खुद ही बहुत सारी चीजें बयान करती है कि क्यों भारत को एक बहुत ताकतवर नौसेना की जरूरत है। देखिए, भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा पेनिनसुला है। भारत हमेशा से एक ऐसी कंट्री रहा है जिसने कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन किया है, एग्रीकल्चरल लैंड है, फेवरेबल सिचुएशंस है, कंडीशंस है एग्रीकल्चर के लिए, बहुत अच्छा प्रोड्यूस होता है। और ये बहुत अच्छा प्रोड्यूस हम एक्सपोर्ट किया करते रहे हैं बहुत पुराने वक्त से पूरी दुनिया के अंदर। लेकिन यहां पर एक वक्त ऐसा आया था जब यूरोपियन नेशंस ने एक स्ट्रांग navy डेवलप कर ली थी और उसी स्ट्रांग navy का फायदा उठा के सबसे पहले पोर्चुगीज पावर ने इस अरेबियन सी के पूरे इलाके को डोमिनेट कर लिया था और India के एक्सपोर्ट को उस समय, यानी कि मैं बात कर रहा हूं मेडाइवल टाइम्स की, जब दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य था और उत्तर भारत में आगे चल के मुगल साम्राज्य बना था, इन दोनों ताकतवर साम्राज्यों के होते हुए भी पोर्चुगीज पावर ने India के सारे फॉरेन ट्रेड को लंबे समय तक कंट्रोल करके रखा। क्यों करके रखा? क्योंकि उनके पास एक स्ट्रांग navy थी और भारत की शक्तियां जमीन पर तो बहुत ताकतवर थी, लेकिन जैसे ही समुद्र में हम उतरते थे तो पोर्चुगीज पावर या किसी और यूरोपियन पावर के सामने हम टिक नहीं पाते थे। और इसीलिए हमारा देश जब आजाद हुआ तो हमें ये बात बहुत अच्छे से पता थी कि अगर हमको अपने एक्सपोर्ट को अपने कंट्रोल में रखना है, अपने फॉरेन ट्रेड को अपने कंट्रोल में रखना है, तो हमारे पास एक बहुत स्ट्रांग navy होनी ही चाहिए। पोर्चुगीज पावर को भी बाद में ब्रिटिशर्स ने नेवल बैटल में ही डिफीट किया था और नेवल बैटल में डिफीट करने के बाद ही पोर्चुगीज पावर को वाइप आउट किया था भारत से और ब्रिटिशर्स अपनी सत्ता जमा पाए थे। वरना जमीन पर अंग्रेज भी उतने ताकतवर नहीं थे। अगर सारे भारतीय ताकतें आपस में मिल जाती तो अंग्रेजों को हराया जा सकता था, लेकिन अंग्रेजों के पास भी क्या एक्स फैक्टर था, और वो था उनकी navy. और उसी navy के दम पर अंग्रेजों ने पूरी दुनिया के सी रूट्स को अपने कंट्रोल में लेके रखा। हम कहते हैं ना कि the sun never set in the British Empire, एक जमाना ऐसा हुआ करता था। तो ऐसा क्यों हुआ कि पूरे साम्राज्य में अंग्रेजी हुकूमत का सूरज कभी डूबता नहीं था? क्योंकि अपनी navy के दम पर उन्होंने दुनिया के अलग-अलग इलाकों में घूमकर उसको कंट्रोल कर लिया, सारे सी रूट और ट्रेड रूट्स को कंट्रोल कर लिया, और इसीलिए वो बहुत ताकतवर बन गए और हमारे लिए उनको हराना बहुत मुश्किल हो गया था। और इसीलिए आज़ादी के बाद हमने इस बात के ऊपर बहुत फोकस किया और वक्त के साथ-साथ हमारी navy को हम डेवलप करते गए, ग्रो करते गए। और यही वजह है कि आज भी हमारे लिए ज़रूरी है कि हम इतिहास से सबक लें कि अगर हम ज़मीन पे बहुत ताकतवर हैं तो समुद्र में भी हम अपनी ताकत दिखाएं। और यही वजह है कि हमारे पास में एक स्ट्रांग navy होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
अब हम बात करते हैं कि हमारी navy एक्चुअली करती क्या है। देखिए, हमारा ऑब्जेक्टिव ये तो है नहीं ब्रिटिशर्स की तरह या पोर्चुगीज की तरह कि हम दुनिया के अलग अलग इलाकों में जाके उनको डिफीट कर दें या सी रूट्स को ब्लॉक कर दें, कैप्चर कर दें और पूरी दुनिया पर हुकूमत कर लें। अगर हम हुकूमत करना भी चाहेंगे दुनिया पर तो एक वैलिड तरीके से करना चाहेंगे, एक इनवैलिड तरीके से इन्वेजन्स करके नहीं करना चाहेंगे। तो फिर अगर हम दुनिया को नहीं जीतना चाहते हैं, दूर दूर तक के इलाकों में सी रूट्स के ऊपर कब्जा नहीं करना चाहते, तो आखिर हमने जो navy बनाई है वो करती क्या है? एक बात तो समझ में आती है कि हमारी मैरीटाइम बाउंड्रीज को हमारी navy प्रोटेक्ट करती है, लेकिन क्या इतना ही काम है Indian navy का? और अगर इतना ही काम है Indian navy का तो ये काम तो कोस्ट गार्ड्स भी कर सकते हैं, उसके लिए Indian navy होना क्यों जरूरी है? तो आइए एक एक करके हम देखते हैं कि Indian navy के क्या-क्या टास्क्स होते हैं, क्या-क्या काम Indian navy करती है। और उन एस्पायरेंट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो navy ज्वाइन करना चाहते हैं, उन्हें पता चलेगा कि जब वो navy ज्वाइन करेंगे तो उन्हें क्या-क्या करना होगा as a naval officer, as a sailor. तो सबसे पहला और इंपॉर्टेंट टास्क आता है। एक टास्क बताने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंस बताना चाहता हूं जो बहुत कम लोग रियलाइज करते हैं। India is the second largest peninsula in the world. दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा प्रायद्वीप भारत है। दुनिया का सबसे पहला बड़ा प्रायद्वीप तो अरब वर्ल्ड यानी कि अरेबियन पेनिनसुला है, लेकिन अरेबियन पेनिनसुला कोई एक देश नहीं है, उसमें बहुत सारी कंट्रीज है। वो सारी कंट्रीज मिलकर जियोग्राफिकली एक बहुत बड़ा पेनिनसुला बनाती है। लेकिन एक देश जिसका पेनिनसुला भी बहुत बड़ा है वो है भारत। और इसीलिए हमारे लिए navy का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस हो जाता है, क्योंकि पेनिनसुला का मतलब ही ये होता है ना कि तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ। तो अगर हमारे देश का आधे से ज्यादा हिस्सा तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है तो क्या हमको नहीं लगता कि हमारे पास एक स्ट्रांग navy होनी चाहिए? अगर हमारा कंट्री लैंड लॉक्ड होता तो शायद हमारे पास navy होती भी नहीं और शायद उसका कोई औचित्य भी नहीं होता। लेकिन क्योंकि एक बहुत बड़ा पेनिनसुला है, बहुत बड़ा एरिया है, बहुत बड़ी कोस्ट लाइन है हमारी, इसीलिए एक स्ट्रॉन्ग navy का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये तो बड़ी कॉमन सेंस वाली बात थी कि ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है और navy का एक इंपॉर्टेंट टास्क है इस पूरे बड़े पेनिनसुला की इफेक्टिवली हिफाजत करना, इफेक्टिवली इस बड़े पेनिनसुला का डिफेंस करना। तो ये पहला और बहुत इंपॉर्टेंट लेकिन बड़ा ऑब्वियस सा टास्क है Indian navy का। Now we come to the second task, protection from any maritime invasion. देखिए, जैसे हम इंडियन ओशन कहते हैं तो इंडियन ओशन का मतलब ये नहीं होता है कि सारा इंडियन ओशन India का है, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं होता है कि जहां पे हमारे देश की जमीनी सीमा खत्म हुई वहां हमारा देश खत्म हो गया। आप सभी ने जियोग्राफी पढ़ी है और आप सभी इस बात को बहुत अच्छे से जानते हो कि हमारे देश की एक मैरीटाइम बाउंड्री होती है और इस मैरीटाइम बाउंड्री के अंदर हमारी कंट्री को, हमारी गवर्नमेंट को सारी अथॉरिटीज होती है कि वो किस तरह की एक्टिविटीज करना चाहती है।
इवन अगर हमारी सरकार हमारी मैरीटाइम बाउंड्री के अंदर चाहे तो एक आर्टिफिशियल आइलैंड भी क्रिएट कर सकती है और साथ ही साथ इस मैरीटाइम बाउंड्री के अंदर आने वाले सारे मैरीटाइम रिसोर्सेज के ऊपर भी पूरी तरह से हमारा कब्जा होता है। और इसीलिए ये बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि इन मैरीटाइम बाउंड्रीज की इफेक्टिवली हिफाजत की जाए, उसका डिफेंस किया जाए। कोस्ट गार्ड का काम सिर्फ कोस्ट के इलाकों को प्रोटेक्ट करना होगा। अगर कोस्ट गार्ड कोस्ट से बहुत दूर चली जाएंगी तो फिर उनका नाम वो खुद ही जस्टिफाई नहीं कर पाएंगी। इसीलिए कोस्ट गार्ड की अपनी लिमिटेशंस होती हैं। और यहां पर एक्शन में आती है Indian navy, जिसका काम होता है भारत की मैरीटाइम बाउंड्रीज के अंदर लगातार सेलिंग करना और लगातार सेलिंग करके अपनी मैरीटाइम बाउंड्रीज को किसी भी बाहरी इन्वेजन से पूरी तरह से प्रोटेक्ट करके रखना। Next, protection from any maritime invasion या protection from protection of the maritime resources. यहां पे ये कहना ज्यादा उचित होगा कि हमारी navy को हमारी मैरीटाइम रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करना भी बहुत जरूरी है। जैसे कि आप फोटोग्राफ देख सकते हो, ये कोरल्स हैं, यहाँ पे बहुत सारी आपको सी लाइफ भी दिखाई देगी, सी मैरीटाइम लाइफ भी दिखाई देगी, जीव जंतु दिखाई देंगे, एक टर्टल आपको तैरते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन ये तो सारी हमारे इंपॉर्टेंट रिसोर्सेज है ही सही। हमारी मैरीटाइम बाउंड्रीज के अंदर हमारे सेलर्स यानी कि हमारे फिशरमैन जाते हैं और हमारे फिशरमैन जाके वहाँ पे फिशिंग करते हैं और उस फिशिंग से उनकी लाइवलीहुड अर्न होती है। हमारे कंट्री को बहुत सारा खाना भी नसीब होता है, ख़ासतौर पे कोस्टल एरियाज़ के अंदर तो समुद्र का मेवा कहा जाता है फिशेज और दूसरे क्रीचर्स को जिनका कंजम्पशन किया जाता है। लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी रिसोर्सेज होती है जो कि हमारी मैरीटाइम बाउंड्रीज के अंदर होती है, जिसका हम यूज़ कर सकते हैं अपने नेशन को डेवलप करने के लिए। इवन इस तरह के जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ होते हैं, उस कॉन्टिनेंटल शेल्फ के अंदर फॉसिल फ्यूल्स भी मिलते हैं। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको देता हूं, बॉम्बे हाई। तो क्योंकि मैरीटाइम बाउंड्रीज के अंदर कॉन्टिनेंटल शेल्फ होते हैं, फॉसिल फ्यूल्स वहां पे मिल सकते हैं, दूसरे इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स वहां से मिल सकते हैं, और यही वजह होती है कि इन सारी मैरीटाइम रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करना भी Indian navy का ही काम होता है। यहाँ पे कोस्ट गार्ड का कोई काम नहीं होता है। तो Indian navy जो सेलिंग करती है तो वो अपनी मैरीटाइम रिसोर्सेज को भी इफेक्टिवली प्रोटेक्ट करती है, उसका डिफेंस करती है और ये भी इंश्योर करती है कि मर्चेंट शिप्स जो हमारे मैरीटाइम बाउंड्रीज के आसपास से निकल रहे हैं वो मर्चेंट शिप्स अननेसेसरी डंपिंग ना करें, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर अननेसेसरी डंपिंग की जाएगी हमारे मैरीटाइम बाउंड्रीज के अंदर तो वो कोरल रीफ्स को काफी नुकसान पहुंचा सकती है और कोरल रीफ का बड़ा इंपॉर्टेंस होता है मैरीटाइम लाइफ के लिए। और इसीलिए navy का टास्क यहाँ पे सिर्फ बाहरी हमलावरों से अपने देश की, अपने मैरीटाइम बाउंड्री की रक्षा करना नहीं है, बल्कि उसके साथ साथ ही अपनी मैरीटाइम लाइफ, जो अपनी मैरीटाइम रिसोर्सेज हैं, उनकी रक्षा करना भी हो जाता है।
Protection of the unsinkable aircraft carrier. Now this is very important. What is un, you know, everyone of you know कि navy के अंदर एयरक्राफ्ट कैरियर्स होते हैं, ऐसे बड़े-बड़े जहाज जो अपने अंदर एयरक्राफ्ट्स को कैरी करने की कैपेसिटी रखते हैं, जिनके ऊपर एयरक्राफ्ट, जिनके ऊपर से एयरक्राफ्ट फ्लाई कर सकते हैं, एनिमी की टेरिटरी में जाके स्ट्राइक कर सकते हैं, ऐसे जहाजों को एयरक्राफ्ट कैरियर कहा जाता है। लेकिन यहां पे मैंने लिखा है अनसिंकेबल अनमूवेबल एयरक्राफ्ट कैरियर, उसकी रक्षा करना ये Indian navy का एक बहुत इंपॉर्टेंट टास्क होता है। और मैं किस अनमूवेबल अनसिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर की बात कर रहा हूं, इस नक्शे से आपको समझ में आ गया होगा, ये और कुछ नहीं है बल्कि अंडमान निकोबार के आइलैंड ग्रुप है। दरअसल भारतीय नौसेना की भाषा में Andaman and Nicobar island groups को कहा जाता है दी अनसिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर, यानी कि समुद्र के बीचों बीच बने ऐसे द्वीप समूह जिसपे बहुत सारे रनवेज बनाए जा सकते हैं, जहां से बहुत सारे एयरक्राफ्ट्स टेक ऑफ और लैंड कर सकते हैं और दूर तक के इलाकों में जाके ऑपरेशंस कर सकते हैं। और अंडमान निकोबार का बड़ा स्ट्रैटेजिकल इंपॉर्टेंस है और इस अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स का डिफेंस करना ये भी Indian navy के एक इंपॉर्टेंट टास्क में से एक है। और लगातार Indian navy इसी वजह से इस इलाके में अपना प्रेजेंस बना के रखती है। और मैंने आपको बताया भी था कि एक यूनिफाइड कमांड है, क्योंकि एक बहुत बड़ा लैंड एरिया भी है, तो सिर्फ navy ही नहीं, एयरफोर्स भी और आर्मी, यानी कि तीनों ही फोर्सेस मिलकर इस इलाके को प्रोटेक्ट करती है। तो ये था आपके लिए unsinkable aircraft carrier, that is the Andaman and Nicobar island, जिसकी रक्षा करना navy का कर्तव्य होता है और एक इंपॉर्टेंट टास्क होता है। And then comes another thing very important, protection of oil imports from sea route to India. दरअसल भारत अपना 80%, लगभग 80% ऑयल इंपोर्ट करता है और इंपोर्ट किया हुआ 80% ऑयल ज्यादातर समुद्र के रास्ते से ही आता है, या मैं यूं कहूं कि 80% हमारा इंपोर्ट किया हुआ ऑयल समुद्र के रास्ते से ही आता है और थोड़ा बहुत है जो लैंड के रास्ते आता है। और इसीलिए ये बहुत जरूरी हो जाता है कि जो मर्चेंट शिप्स, यानी कि मर्चेंट शिप्स को ऑयल टैंकर्स कहा जाता है, वो जहाज जो ऑयल कैरी करके लेके आते हैं, उन ऑयल टैंकर्स को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, वो ऑयल जो हमारे कंट्री के अंदर आ रहा है उनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप सभी इस बात को बहुत अच्छे से जानते हो कि फॉसिल फ्यूल्स का वैल्यू दुनिया में बहुत ज्यादा है और मर्चेंट शिप्स इतना ज्यादा वेपनरी कैरी करके नहीं रख सकते अपने साथ में, और इसीलिए जब वो बहुत वैल्यूएबल चीजें लेकर सेल कर रहे होते हैं किसी समुद्र में, तो वो काफी वल्नरेबल होते हैं, उनके ऊपर हमला हो सकता है।
उनको, उनके क्रू को हाईजैक किया जा सकता है, उनको हिट किया जा सकता है, कोई दुश्मन कंट्री उनको डिस्ट्रॉय कर सकती है। और ऐसे में navy का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है कि वो जितना भी ऑयल सप्लाई, ऑयल इंपोर्ट्स हमारे देश के अंदर हो रहे हैं उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे, और ये भी navy का एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टास्क होता है। Next, protection of sea line of communication. देखिए क्या होता है कि आ, वैसे तो भारत ने अपने पास में आने वाले जितने भी इंपोर्ट्स थे, चाहे वो ऑयल के इंपोर्ट्स हो या किसी और तरह के इंपोर्ट्स हो, उन जहाज़ों को एस्कॉर्ट कर दिया, उन जहाज़ों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर दिया, तो भाई हमारा काम यहाँ पे पूरा हो जाता है। लेकिन दुनिया ऐसे नहीं चलती। दुनिया तब ठीक से चलती जब पूरी दुनिया ठीक से चले, जब पूरी दुनिया में आपस में कोऑर्डिनेशन हो। और इसीलिए ज़रूरी होता है कि हमारी मैरीटाइम बाउंड्री के आसपास से निकलने वाले जितने भी सी रूट्स हैं उन्हें भी सेफगार्ड किया जाए, ना सिर्फ हमारे अपने जहाज़ों के लिए, ना सिर्फ हमारे अपने मर्चेंट शिप्स के लिए, बल्कि दूसरी कंट्री के मर्चेंट शिप्स के लिए भी। और यहीं पर काम आता है protection of sea line of communication. जैसे कि आप देख सकते हो इस नक्शे में India और इंडियन ओशन दोनों ही बहुत स्ट्रैटेजिक लोकेशन पे सिचुएटेड है। नक्शे के एक तरफ आप देख सकते हो आपको ऑस्ट्रेलिया भी दिखाई दे रहा है, आपको साउथ ईस्ट एशिया भी दिखाई दे रहा है, आपको चाइना भी दिखाई दे रहा है, जापान भी दिखाई दे रहा है, यानी कि दुनिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा। दूसरी तरफ आप देखोगे तो आपको अफ्रीका का ईस्टर्न कोस्ट दिखाई दे रहा है, पूरा अरब वर्ल्ड आपको दिखाई दे रहा है, ईरान यानी कि पर्शियन गल्फ आपको दिखाई दे रहा है और पाकिस्तान भी दिखाई दे रहा है। यानी कि इस नक्शे को देखकर ऐसा लगता है कि आधी दुनिया सिर्फ इतने से फोटोग्राफ के अंदर है। और यह भी हमको ध्यान रखना चाहिए कि यह बहुत बड़ा एरिया है। India second largest population in the world, China largest population in the world, Bangladesh again top five में इनकी पॉपुलेशन, इंडोनेशिया ये भी टॉप फाइव पॉपुलेशन में, मतलब कि China, India, United States of America, Bangladesh, Indonesia, ये पांच कंट्रीज हैं जो कि दुनिया की सबसे पॉपुलेटेड कंट्रीज हैं। और उसमें से चार कंट्रीज आपको इस नक्शे में दिखाई दे रही हैं। तो अब आप समझ सकते हो कि कितना ज्यादा ट्रेड होता होगा इन कंट्रीज के बीच में, ट्रैफिक बहुत ज्यादा होता है। तो एक सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन जो बनी हुई है, जो चाइना को साउथ ईस्ट एशिया से, साउथ ईस्ट एशिया को India से, India को फर्दर आगे अरब वर्ल्ड से, पर्शियन गल्फ से कनेक्ट करती है, ये सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन के बीचों बीच सिचुएटेड है वो टेरिटरी जो हमारी मैरीटाइम बाउंड्री है। और इसीलिए India का कर्तव्य पूरी दुनिया के लिए भी बन जाता है कि उस सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन को कहीं पर भी ब्रेक न होने दे, खास तौर पे अपनी मैरीटाइम बाउंड्री से गुजरते वक्त बिल्कुल भी ब्रेक ना होने दे। और इसीलिए Indian navy का एक अपने आप में बहुत बड़ा टास्क होता है कि वो इस सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन को, चैनल को बनाए रखे और अपने इलाके से गुजरने वाले सारे दूसरे मर्चेंट शिप्स को भी पूरा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करे किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटीज के अगेंस्ट।
Assistance in relief during calamities to the nations and friendly nation. देखिए, Indian navy के ये सारे काम तो हैं कि हमारी मैरीटाइम बाउंड्री को प्रोटेक्ट करना है, या फिर सी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन को प्रोटेक्ट करना है, या हमारे इंपोर्ट्स जो आ रहे हैं उनको प्रोटेक्ट करना है। लेकिन साथ ही साथ हमारे देश की फोर्सेस ह्यूमैनिटेरियन वर्क में कभी भी पीछे नहीं रहती, इनफैक्ट सबसे आगे रहती। United Nation peace keeping operations में भी India एक बहुत बड़ा ट्रूप सप्लायर है। और सिमिलरली किसी भी तरह की नेचुरल कैलेमिटीज अगर आती है, चाहे वो कोई तूफान आए, चाहे वो कोई साइक्लोन आए, या वो कोई और सुनामी जैसी नेचुरल कैलेमिटी हो, चाहे वो हमारे अपने देश में क्यों ना आए या किसी ऐसे कंट्री में क्यों ना आए जो हमारे देश नहीं है लेकिन हमारा फ्रेंडली नेशन है, या कोई भी नेशन जो हमसे मदद माँगता है, हमारी navy ऐसी दौर में मदद के लिए हमेशा तैयार रहती है। बट अनफॉर्चुनेटली हमारे खुद की कंट्री में ही ऐसे अवसर आते ही रहते हैं। जैसे कि आप इस नक्शे में देख सकते हो, एक साइक्लोन है जो कि हमारे देश की ईस्टर्न कोस्ट को अप्रोच कर रहा है, और इस साइक्लोन की भीषणता को आप समझ सकते हो कि जब ये हमारे ईस्टर्न कोस्ट पे स्ट्राइक करेगा तो किस तरह का डिजास्टर ये क्रिएट करेगा। इस तरह का डिजास्टर जब भी होता है तब Indian navy सबसे ज्यादा काम में आती है और सबसे आगे भी खड़ी हुई होती है, क्योंकि बेसिकली ये डिजास्टर जो है ये एक सी ओरिजिन का या सी का एक ऐसा डिजास्टर है जो सी से ओरिजिनेट हुआ है, ओशन से ओरिजिनेट हुआ है। और ओशन और सी से ओरिजिनेट होने वाले किसी भी डिजास्टर में सबसे बेहतरीन काम कोई कर सकती है तो वो हमारी navy है, क्योंकि वो उसी के लिए ट्रेंड होती है और उसी तरह के इक्विपमेंट्स भी उनके पास में होते हैं। और इसीलिए Indian navy का एक बहुत इंपॉर्टेंट काम बन जाता है किसी भी नेचुरल कैलेमिटीज के दौर में या किसी भी नेचुरल कैलेमिटी के सिचुएशन में अपने देश के लोगों की जान और माल की हिफाजत करे या रिहैबिलिटेशन प्रोग्राम करे या किसी फ्रेंडली नेशन के कॉल पर उनकी मदद करे। और लगातार ये काम navy को करते ही रहना पड़ता है लगभग हर साल, और ये एक इंपॉर्टेंट टास्क होता है Indian navy का। अब हम बात करेंगे कि ये सारे टास्क को करने के लिए हमारी navy कौन-कौन से स्ट्रेटेजिक लोकेशंस के ऊपर पोस्टेड होती है। जाहिर सी बात है कि ऐसा हो नहीं सकता कि वेस्टर्न कमांड के हेडक्वार्टर में सारे जहाज हमारे रखे रहें और अचानक कहीं से इंफॉर्मेशन मिले और फिर वहाँ से जहाज रवाना हो कोई टास्क को अचीव करने के लिए। इसीलिए Indian navy अपने खास जहाजों को या फ्लीट्स को पहले से ही कुछ खास स्ट्रेटेजिक लोकेशंस के ऊपर डिप्लॉय करके रखती है ताकि जरूरत पड़ने पर तुरंत कार्रवाई की जा सके, क्विक रिएक्शन टाइम में कार्रवाई की जा सके। और अब आगे की स्लाइड्स में हम जानेंगे कि वो कौन-कौन सी स्ट्रेटेजिक लोकेशंस हैं जहाँ हमारी navy डिप्लॉयड है और वहाँ पर उसका क्या इंपॉर्टेंस है।
तो छह स्ट्रैटेजिक पॉइंट्स हैं हमारे देश की मैरीटाइम बाउंड्री में और उसके आसपास के इलाके में जहां पे हमारी navy डिप्लॉयड होती है। आपने सुना होगा ना कि जो navy में लोग काम करते हैं, जो navy में ऑफिसर्स और सेलर्स काम करते हैं, ऐसा आपने सुना होगा कि छह महीने वो समुद्र में रहते हैं, छह महीने वो लैंड पे रहते हैं। तो वो छह महीने जब समुद्र पे रहते हैं तो वो होते कहाँ पे हैं, कहाँ जाते, क्या यूं ही समुद्र में घूमते रहते हैं? ऑब्वियसली नहीं, किसी काम को या किसी टास्क को अचीव करने के लिए, किसी मीनिंगफुल काम को करने के लिए ही जाते हैं। तो वही यहाँ पे हम देखेंगे कि वो क्या-क्या मीनिंगफुल काम होते हैं जिसके लिए सेल करके वो आगे जाते हैं और कहाँ-कहाँ उनके डिप्लॉयमेंट्स होते हैं। सबसे पहला और इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहां पे हमारी navy लगभग साल भर अपना प्रेजेंस बना के रखती है, वो है पर्शियन गल्फ। पर्शियन गल्फ में Indian navy का प्रेजेंस और ज्यादा बढ़ गया जब से 2017 के बाद ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज हुए। जियोपॉलिटिक्स में आप सभी जानते हैं, आपने पढ़ा होगा, जाना होगा कि ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के बीच में लगातार कॉन्फ्लिक्ट्स हो रहे थे। दोनों एक दूसरे को टेररिस्ट कंट्रीज बोल रहे थे। देखिए, हमें उससे कोई मतलब नहीं, हम एक न्यूट्रल कंट्री हैं, बहुत पहले से ही नॉन अलाइंड रहे हैं, तो हम यूएस भी हमारा दोस्त है, ईरान भी हमारा दोस्त है। लेकिन कुछ ऐसी घटनाएं हुई कि इंडियन मर्चेंट शिप्स को हिट किया गया पर्शियन गल्फ के अंदर। भाई यूएस से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि भाई हमने नहीं किया, ईरान से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि हमने भी कोई हिट नहीं किया। अब ईरान और यूएस दोनों तो पीछे हट गए कि हमने इंडियन मर्चेंट शिप्स को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया, किसी और ने पहुंचाया होगा, लेकिन नुकसान तो हमारा हुआ। इसीलिए इंडियन गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि पर्शियन गल्फ, जहां से हमारे ऑयल इंपोर्ट्स भी आते हैं, तो वो बड़ा इंपॉर्टेंस हो जाता है उसका वहां से कि हम वहां से अपने मर्चेंट शिप्स को आना जाना रोक नहीं सकते। इसीलिए हमारे मर्चेंट शिप्स को प्रोटेक्ट करने के लिए और एस्कॉर्ट करने के लिए, सेफली एस्कॉर्ट करने के लिए हमारी navy लगातार इस पर्शियन गल्फ के इलाके में अपना प्रेजेंस बना के रखती है। अब एक बात आपके दिमाग में यहाँ पे आ रही होगी कि अगर हमारी navy अपनी मैरीटाइम बाउंड्री से कितनी दूर निकल गई, हमारी मैरीटाइम बाउंड्री हमने इस नक्शे में देखी थी, ये रही हमारी मैरीटाइम बाउंड्री। अब हमारी western maritime boundaries definitely Persian Gulf तक नहीं जा रही है, तो फिर एक सवाल आपके दिमाग में आ सकता है कि ऐसी सूरत में फिर हमारी navy पर्शियन गल्फ के आसपास अपने प्रेजेंस को कैसे बना के रख सकती, क्योंकि वो तो हमारी मैरीटाइम बाउंड्री है ही नहीं। तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज बताता हूं कि दुनिया के कई ऐसे देश हैं जिनके साथ में इंडियन गवर्नमेंट का मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है।
जिस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के तहत उनकी नेवीज भी उनका प्रेजेंस हमारे इलाके में बना के रखती है और हमारी नेवीज भी उनके मैरीटाइम बाउंड्रीज के अंदर अपना प्रेजेंस बना के रखती है। उनके लॉज और रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करते हुए उनके शिप भी जब हमारे इलाके में आते हैं तो वो हमारे रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करते हैं और हमारे साथ कोऑर्डिनेशन बना के रखते हैं। तो इसी तरह गल्फ कंट्रीज के साथ कोऑर्डिनेशन बना के रखते हुए हमारी नेवल शिप्स वहाँ पे यानी कि पर्शियन गल्फ में डिप्लॉयड रहते हैं। लगभग साल 2017 के बाद से लगातार हमने अपने डिप्लॉयमेंट को वहाँ पे बना के रखा है। इनफैक्ट आने वाले कुछ एक दो सालों में अपने फ्लीट के नंबर्स को भी वहाँ पे बढ़ाया है। खतरा बढ़ता हुआ देखकर अपने फ्लीट्स के नंबर को भी वहाँ पे बढ़ाया है। और इस तरह से Indian navy का एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट जहाँ पे वो लगातार बनी रहती है वो है पर्शियन गल्फ। ये इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कोई navy बहुत लंबे समय तक समुद्र में नहीं रह सकती, क्योंकि समुद्र चाहे चाहे शिप कितना भी इक्विप्ड क्यों ना हो, शिप शिप होता है, चारों तरफ सागर होता है उसके, और इसीलिए उसके अंदर काम करने वाले जो इंसान होते हैं उन इंसानों को वक्त वक्त पे जमीन पे आना ही पड़ता है। और इस वक्त वक्त पे जमीन पे आने के लिए जरूरी होता है कि हमारा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग रहे कुछ फ्रेंडली नेशंस के साथ में, जो कि उनके, जो कि हमारे सेलर्स को उनकी ज़मीन पर आने दें, कुछ दिन ज़मीन पर गुजारने दें और उसके बाद वापस वो जहाज़ में जाएँ। सिमिलरली उनके सेलर्स भी हमारी ज़मीन पे आते हैं, हमारी ज़मीन पे कुछ वक्त बिताते हैं और फिर वापस अपने जहाज़ों में चले जाते हैं। तो इसलिए भी ये ज़रूरी है कि कुछ फ्रेंडली नेशंस के साथ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग रहे। और इंपॉर्टेंटली पर्शिया और यानी कि ईरान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के कॉन्फ्लिक्ट के फेज में, दौर में हमारी navy का प्रेजेंस यहाँ बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप देख सकते हो सीधा रूट यहाँ पे भारत से आके जुड़ता है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट प्रेजेंस होता है हमारी navy का लगातार साल भर, वो होता है गल्फ ऑफ एडन में, और जिसकी वजह है सोमाली पायरेट्स। आप सभी इस बारे में बहुत अच्छे से जानते होंगे कि सोमालिया एक बहुत ही गरीब कंट्री है, एक फेल्ड नेशन है, जिसकी वजह से वहाँ पे जो पहले लॉ एनफोर्समेंट अथॉरिटीज थी वो लॉ एनफोर्समेंट अथॉरिटीज अब वॉर लॉर्ड्स बन गए। और ये वॉर लॉर्ड्स अब आसपास के समुद्री इलाके से गुजरने वाले जहाज़ों के ऊपर हमला करते हैं और उनको अगर कोई भी जहाज़ इजी टारगेट दिखता है, लो हैंगिंग फ्रूट दिखता है, तो उसको तोड़ के ले आते हैं, क्रू को हाईजैक कर लेते हैं और फिर शिपिंग कंपनी से बहुत बड़े, बहुत बड़ा रैंसम वसूल करते हैं। तो ये नुकसान करते हैं, चाहे शिपिंग कंपनी को नुकसान कर रहे हो या किसी नेशन को नुकसान कर रहे हो या फिर क्रू की ह्यूमन क्रू की जो लाइफ होती है उसको थ्रेटन कर रहे हो। तो इन तीनों ही सिचुएशन से ना सिर्फ हमारे अपने जहाजों को बल्कि फ्रेंडली नेशंस के जहाजों को भी बचाने के लिए हमारी navy लगातार फिर लगातार इस गल्फ ऑफ एडन के अंदर अपना प्रेजेंस बना के रखती है। ऑब्जेक्टिव अगर कोई भी सोमाली पायरेट्स की एक्टिविटी वहां पे दिखाई देती है तो उसकी रोकथाम की जाए। अगर हमारा कोई जहाज हाईजैक कर लिया जाता है, उसके क्रू को हाईजैक कर लिया जाता है, तो Indian navy के मार्कोस तैयार हो रहते और ये Indian navy के मार्कोस तुरंत एक्शन में आते और तुरंत एक्शन में आके सोमाली पायरेट्स को न्यूट्रलाइज करते और अपने क्रू को छुड़ा के लाते, जिससे गवर्नमेंट या शिपिंग कंपनी के ऊपर अननेसेसरी दबाव ना आए या कोई बड़ा फाइनेंशियल लॉस ना हो। और इसीलिए यहां पे भी Indian navy लगातार अपना प्रेजेंस बना के रखती है। Next is in the centre of Sri Lanka, Maldives and India. इसका, इसका भी अपना एक इतिहास है, आप सभी ने ऑपरेशन कैक्टस के बारे में सुना होगा। लोकेशन इसकी, this is India, this is Maldives and this is Sri Lanka. इन तीनों के बीच में somewhere around here Indian navy लगातार अपने प्रेजेंस को बना के रखती है, because Sri Lanka and Maldives इन दोनों के बीच में जब श्रीलंका के अंदर liberation tigers for Tamil Eelam active थे, तब उनकी मदद से मालदीव्स के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को ट्रबल करने की कोशिश की गई थी। उस समय इंडियन आर्मी और Indian navy ने ही ऑपरेशंस किए थे और उन ऑपरेशंस के दम पर ही मालदीव्स इस तरह की एनार्की से बच पाया था। लेकिन दोबारा इस तरह की सिचुएशन अराइज ना हो, इसीलिए India, श्रीलंका और मालदीव्स के बीच में Indian navy हमेशा अपने प्रेजेंस को बना के रखती है। When I से हमेशा, that literally means हमेशा। Next is Mozambique Madagascar channel. ये जो आपको, ये है Mozambique and this is Madagascar, इन दोनों के बीच का जो इलाका है इसको कहा जाता है मोजाम्बिक मेडागास्कर चैनल। क्योंकि अफ्रीका के अंदर भी बहुत सारे ऐसे कंट्रीज हैं जिनकी हम मदद करते हैं, जो किसी तरह से हमारे भी काम में आते हैं, और इसीलिए उनके साथ भी अपने रिलेशंस को बना के रखना होता है। वहां से भी बहुत सारा एक्सपोर्ट आता है और इसीलिए उस इलाके में भी, यानी कि मोजाम्बिक मेडागास्कर चैनल में Indian navy अपना प्रेजेंस लगातार बना के रखती है। क्योंकि यहां पे हमने आखिरी बार देखा था कि Indian navy का एक प्रेजेंस है, यहाँ पर्शियन गल्फ में या गल्फ ऑफ एडन है, यहाँ पे एक प्रेजेंस है, यहाँ पे एक प्रेजेंस है, यहाँ पे एक प्रेजेंस है। लेकिन अगर हमारे कोई शिप यहाँ से आ रहे हैं तो वो भी बहुत वल्नरेबल होते हैं, सोमालिया के इलाके से उनको भी होकर गुजरना पड़ सकता है, और इसीलिए इस चैनल में भी Indian navy अपना प्रेजेंस लगातार बना के रखती है। That is the Mozambique Madagascar channel. Next is Strait of Malacca. देखिए स्ट्रेट ऑफ मलक्का का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, क्योंकि कुछ स्लाइड्स पहले ही मैंने आपको बताया था कि India, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, चाइना, ये सब दुनिया के टॉप फाइव पॉपुलेटेड कंट्रीज हैं। अगर इसमें पाकिस्तान को भी हम जोड़ लें तो वो भी वन ऑफ द, पाकिस्तान का नंबर शायद छठा या सातवां है पॉपुलेशन के मामले में। तो ये सारी कंट्रीज बहुत पॉपुलेटेड कंट्रीज हैं और बहुत सारा ट्रेड होता है इन कंट्रीज के बीच में, खास तौर पे India और चाइना के बीच में। साथ ही साथ में इस स्ट्रेट ऑफ मलक्का का स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस भी बहुत ज्यादा है।
क्योंकि चाइना इस इलाके में अपना डोमिनेंस सेटअप करना चाहता है और India ऐसा होने नहीं देना चाहता है। India का कोई ऐसा ऑब्जेक्टिव नहीं है कि वो साउथ ईस्ट एशिया के ऊपर अपना डोमिनेंस कायम करे, लेकिन हमारे लिए ये भी फेवरेबल नहीं होगा कि चाइना अपना डोमिनेंस वहां पे इजीली सेटअप कर दे। और इसलिए चाइना को काउंटर करने के लिए अगर कोई नौसेना इस इलाके में है तो वो किसी और कंट्री की नहीं है, वो भारत की ही है। और इसीलिए इस स्ट्रेट ऑफ मलक्का के इलाके में भारत को बहुत जरूरी है कि वो अपना नेवल प्रेजेंस बना के रखे। इनफैक्ट कई डिफेंस स्ट्रेटेजिस्ट और एनालिस्ट ये कहते हैं कि अगर China line of actual control के इलाके में भारत के ऊपर हमला करता है या कुछ इलाके ऑक्यूपाई उसने करके रखे तो उसका सबसे सटीक जवाब, उसका बी फिटिंग रिप्लाई भारत दे सकता है स्ट्रेट ऑफ मलक्का में, क्योंकि स्ट्रेट ऑफ मलक्का के अराउंड मौजूद काफी सारे नेशन भारत के फेवर में है, क्योंकि भारत किसी के इलाके को एनक्रोच नहीं करता है या डोमिनेट नहीं करता, अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश नहीं करता है, बल्कि चाइना करता है। इसलिए साउथ ईस्ट एशिया के जो नेशंस हैं चाइना के इंटरवेंशन को वहां पर पसंद नहीं करते और इसीलिए भारत की ताकत वहां पे बढ़ जाती है, भारत का सपोर्ट बहुत है वहां पे। लेकिन उसके लिए जरूरी है कि भारत अपना नेवल प्रेजेंस वहां पे बना के रखे और यही वजह है कि साल भर Indian navy अपना प्रेजेंस इस स्ट्रेट ऑफ मलक्का के अंदर बना के रखती है। और स्ट्रेट ऑफ मलक्का का एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस है, वो इंपॉर्टेंस है इंडियन ओशन को पैसिफिक ओशन से कनेक्ट करने वाला यही एक स्ट्रेट है। वरना अगर आप देख लो तो इंडियन ओशन को पैसिफिक ओशन से कनेक्ट करने के लिए और कहां से जाएंगे? ऑस्ट्रेलिया के साउथ से घूम के जाएंगे तो मर्चेंट शिप्स को बहुत लंबा घूमना पड़ेगा, बहुत नुकसान होगा उनका। और किसी इलाके से जाएंगे तो कहीं ना कहीं आइलैंड्स एनकाउंटर होते रहेंगे। और इसीलिए स्ट्रेट ऑफ मलक्का एक बहुत आसान रूट है जहां से इंडियन ओशन से पैसिफिक ओशन की तरफ जाया जा सकता है। और इसीलिए इसी स्ट्रेटेजिकल और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस के चलते इस स्ट्रेट ऑफ मलक्का में साल भर Indian navy अपना प्रेजेंस बना के रखती है। Coming to the next point, Andaman and Nicobar island group. जैसे कि मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि Andaman and Nicobar island group को Indian navy unsinkable aircraft carrier कहती है। अब जरा इसकी लोकेशन देखिए, स्ट्रेट ऑफ मलक्का, अभी उसका इंपॉर्टेंस हमने देखा, काफी क्लोजली सिचुएटेड है। अगर यहां से हम बेस मानकर स्ट्रेट ऑफ मलक्का को टारगेट करें तो बहुत दूर हो जाता है, लेकिन अगर हम यहां से बेस मानकर स्ट्रेट ऑफ मलक्का को टारगेट करें तो बहुत ही अप्रोचेबल डिस्टेंस है। और इसी और साथ ही साथ यहां से हम पूरे बे ऑफ बंगाल को भी कंट्रोल करके रख सकते हैं। बे ऑफ बे ऑफ बंगाल की भी कंप्लीट मॉनिटरिंग यहां से हो सकती है। इसीलिए अंडमान एंड निकोबार ना सिर्फ एक अनसिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर की तरह देखा जाता है, बल्कि एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रेटेजिक लोकेशन भी ये है और इसीलिए और हमारे देश का हिस्सा भी है। और इसीलिए यहाँ पे वो यूनिफाइड कमांड है जिसके अंदर Indian navy का भी इंपॉर्टेंस है, उसका भी कंट्रीब्यूशन है और Indian navy इस इलाके में भी साल भर अपने प्रेजेंस को बना के रखती है।
इसी के साथ इस introductory video to the Indian navy का एंड होता है, लेकिन इस तरह के वीडियोस मैं आपके लिए आगे भी बनाता रहूँगा और हमारी टीम भी आपके लिए आगे बनाती रहेगी, जहाँ पे navy से जुड़ी हुई और भी रोचक जानकारियाँ, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की जाएगी, जैसे कि कितने तरह के जहाज Indian navy के अंदर होते हैं, उनका क्या फंक्शन होता है, Indian navy की कौन-कौन सी रैंक्स होती है, उनके फंक्शन क्या होते हैं, ये सभी चीज़ें हम आपको आने वाले वीडियोस में बताते रहेंगे। तब तक के लिए Jai Hind.